हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को excel का एक इंटरव्यू क्वेश्चन है जो कई बार आपके इंटरव्यू में पूछा जाता है, मैं उसी के बारे में आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप जो अपना इंटरव्यू है, अगर ये इंटरव्यू आपसे पूछा गया है, लिया गया कि आप प्रैक्टिकल में इसे करके आप दिखाइए excel में, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए आज का जो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर excel का प्लेलिस्ट बनाया हूं जिसमें मैं excel का ही वीडियो अभी डाल रहा हूं। अगर आपको excel से रिलेटेड वीडियो देखना है या excel पे आप कहीं पे जॉब करते हैं, अगर आपको excel नहीं आता है तो आप मेरे चैनल से सीख सकते हैं और कहीं भी आप आसानी से जॉब कर सकते हैं। तो चलिए आज का जो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मेट लगाया है और मैं चाहता हूँ कि जो मेरा ये फॉर्मेट है वो कॉलम एच तक दिखाई दे बिल्कुल सेम कलर में। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे कॉपी इसको करेंगे और कॉपी करने के बाद आप अगले सेल में जाकर इसको कंट्रोल we से पेस्ट करेंगे और इसी तरह करते करते आप एच तक जाएंगे। लेकिन आपका जो ये तरीका है ये बिल्कुल गलत है। अगर आप उस इंटरव्यू में इसी तरह से आप इसको फिल करते हैं तो जो आपका इंटरव्यूअर है वो आपको रिजेक्ट कर देगा। तो चलिए मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूं जिससे आप इन सभी को फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, जहां तक आपको ये फिल करना है वहां तक आप इसको सेलेक्ट करिए और इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस are का बटन प्रेस करना है। ये प्रेस करने के बाद आपका जो पूरा सेल है वो फिल हो जाएगा। अगर आपका क्वेश्चन है कि कंट्रोल are press करने से ये पूरा फिल हो गया, लेकिन कंट्रोल are से होता क्या है, मैं क्या बताऊंगा कंट्रोल are से क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूं कि कंट्रोल are से क्या होता है। कंट्रोल are से होता है फिल the selected cell. जब आप यहाँ पे अपना सेल सेलेक्ट करते हैं तो जो आपका पहला सेल होता है और उसमें जो कलर होता है वो सभी में बार-बार रिपीट हो जाता है। तो इससे क्या होगा, आपका जो काम है वो करने में आसान होगा और आप किसी भी काम को फास्टली तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में कुल इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए Tech Dev YouTube channel.